उजयन जिले के नागदा तहसील में आवारा पस्वों का अतंक इतना बढ़ गया कि घर के बाहर बच्चों पर भी आवारा जानवर हमला कर रहे हैं 14 सेकेंड का CCTV फुटेज सामने आया है जिसमें चार वर्सी बच्ची को सांड सिंग से उठा कर पटक देता है बच्ची के पिता देविंद्र ने बताया कि बच्ची शाम पांच बजे खेल कर घर में आ रही थी इतने में दूसरी ओर से आ रहे है सांड ने उस पर हमला कर दिया इससे पहले भी कई बार आवारा पशु को लेकर लोगों ने शिकायत की है लेकिन कोई जिम्मेदार नहीं सुनता ये पहली घटना नहीं है इससे पहले एक सत्तर वर्सी बुजुर्ग मैला नागदा में घायल हो चुकी है एक दुकान में आवारा पशु लड़ते हुए ग जाने लगी और धरवाजे पर जैसे ही पहुची तो सांड ने महिला पर सींग से हमला कर पटक दिया था हमले में महिला घायल हो गई थी उसके सर और कमर पर चोट आई थी दूसरी घटना जुलाई की है जब रात 9 बच के 20 मिनट पर शहर के कोटा फाटक छेत्र के एक नमकी मैं इवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकिचसकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9-6-9-1-2-8-8-5-6-0 पर या फिर संपर्क करें 7-5-6-8-3-1-5-5-1 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 0-7-6-2-3-5-9-9-7-4 पर या फिर संपर्क करें 8-6-0-2-8-8-5-9-9-0 पर